क्या आपने भी NCW EB admission के समय गलती से गलत Gmail ID फिल कर दी है अगर आपका जवाब हाँ है तो यह वीडियो आपके लिए ही है जी हाँ बिलकुल यह वीडियो आपके लिए ही है और हमारे इस YouTube चैनल पर आपकी पूरी help की जाएगी तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक समस्या की फिर उसके बाद बात करेंगे solution की तो वीडियो को पूरा देखे ताकि आपकी समस्या का समधान हो सके तो देखिए जब admission form स्टार्ट हुए थे तब बहुत से बच्चों ने गलत email address फिल कर दिया था जैसे कि Gmail ID के अंदर spelling mistake होना जिससे कि अब NCW EB students को समस्या का साम OTP आता है और OTP के बिना exam form भरना possible नहीं है और 13 November की last date है और student अपनी fees नहीं भर पा रहे और मुझे मेरे कुछ subscribers के comment आ रखे हैं कि सर हमने गलत email ID फिल कर दी है और OTP उसी mail पर जा रहा है तो हम क्या करें तो देखिए ऐसे में आपको परशान होने की बिल्कुल जरूरत नही है आप बिल्कुल पैनिक मत कीजिए यह problem आपके college दवारा ही ठीक की जाएगी जिस college में आप पढ़ते हो आपको उसी college के अंदर जाके ही अपनी mail ID को ठीक कराना है कुछ students को सलाह दी गई थी कि वह exam center जाएं लेकिन आपको due exam center जाने की दरूरत बिल्कुल भी नहीं है आपक आपको इस वीडियो से जी mail ID को ठीक करा लीजिए और exam form भरके fees जमाग कर दीजिए और एक important बात कि अगर किसी student ने exam form के अंदर गलत subject fill कर दिया है तो वे अपने college के office room से उसे ठीक करा सकते हैं तो आपको इसको लेकर भी गवराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है आपक यह वीडियो जरूर शेयर करें ताकि उनकी help हो सके और वीडियो को like करें बिना बिल्कुल मत जाना और याद से चैनल को subscribe करना ना भूलें मिलते हैं next वीडियो में धन्यवाद आपका दिन शुब हो